Okay, good morning बच्चों, कैसे हैं आप लोग? कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? अब हम लोग जो नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं उस चैप्टर का नाम है quadratic equation. भाई बड़ा मज़ेदार चैप्टर है, बहुत अच्छा चैप्टर है। और देखा जाए तो पॉलिनोमियल और क्वाड्रेटिक जब से आप लोगों के कॉन्सेप्ट में आया है, हर क्लास में कुछ ना कुछ इसका रहा है। आप लोगों ने पहले पॉलिनोमियल पढ़ा, उससे भी पहले अगर बहुत पहले जाएं तो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन नाम से इसकी शुरुआत हुई, जब आपने फैक्टर्स, मल्टीपल, कॉफिशिएंट्स ये सारी चीज़ें पढ़ी। क्लास 9th आई, क्लास 9th में आप लोगों ने पढ़ाई की, उसमें आपको पॉलिनोमियल मिला। उसके बाद class 10th में आप लोग क्या पढ़ रहे हैं? Quadratic equation. आगे का थोड़ा सा फ्यूचर भी बता देता हूँ। क्लास 11th में आप लोगों को जो टॉपिक मिलेगा वो इसी में, जैसे आप लोगों ने देखा होगा, हमने आप लोगों को कई बार बताया है कि इमेजिनरी रूट्स आते हैं। तो जैसे ही आप क्लास 11th और 12th में जंप करेंगे, आप लोगों के जो रूट्स हैं वो इमेजिनरी रूट्स कंसीडर होने लगेंगे और आप उसके बारे में पढ़ेंगे। खैर वो आगे की बात है, अगली साल डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं, हम आपको एक दो क्वेश्चंस अच्छे से कवर अप करवाते हैं, तो ध्यान दीजिए। यहाँ पे एक क्वेश्चन निकालते हैं। बेसिकली सबकी ये डिमांड है कि भाई NCERT ही पढ़ाया जाए, तो चलो भाई NCERT ही पढ़ते हैं। वैसे मेरा दिल कुछ और कहता है कि NCERT को अच्छे से पढ़ना है तो ही पढ़ो, और अगर अच्छे से नहीं पढ़ना है तो शायद टीचर्स की बात मानो। टीचर्स जो नोट्स देते हैं, जो क्वेश्चंस करवाते हैं, आप उनको अच्छे से करो, क्योंकि बेसिकली हर जगह अगर आपसे ये बोला जाता है कि आपको NCERT की अच्छी तैयारी करनी है, बेटा NCERT पढ़ लो आप पास हो जाओगे, बेटा ये कर लो, हर जगह NCERT हर टीचर बोलता है, इवन मैं भी बोलूँगा। बट NCERT के बाद जो वर्ड बोला जाता है NCERT अच्छे से पढ़ लो, और वो आप लोग करते नहीं हो। अगर कर लोगे तो शायद हम लोगों की बात सही हो जाएगी। IAS PCS की जब तैयारी होती है तो आपकी अप टू 10th SST की बुक्स पढ़नी पड़ती हैं। 6 to 12th SST की बुक्स कई बार कई सीनियर जो टीचर्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं वो मेरे पास से भी लेके जाते हैं। तो वापस आते हैं अपने मेन टॉपिक पे। एग्जाम्पल 4 है आपका, NCERT book से है। Find the roots of the equation. Equation क्या दी हुई है हमें, ध्यान से देखिए। इक्वेशन है 6x² 6x², लगता है इसकी सेटिंग बिगड़ चुकी है। So this is 6x² minus x minus 2 is equal to 0। अब देखो एक बेसिक सी चीज़ आप लोगों को बताए देता हूं, इक्वल टू 0 ये आपकी इक्वेशन होती है। अगर आपको यही क्वेश्चन एज एन पॉलिनोमियल दे दिया जाता है तो आपका ये हो जाएगा 6x² minus x minus 2। अब देखा जाए तो फैज़ एक बात बताओ, क्या ये पॉलिनोमियल नहीं है?
डेफिनेटली ये पॉलिनोमियल है। और अगर मैंने px का जो वैल्यू है उसको 0 कर दिया तो फिर ये 6x square minus x minus 2 is equal to 0, ये क्या बन गया? This a quadratic equation. Clear? देखिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के तरीके बहुत हैं, श्रीधराचार्य फार्मूला है, कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड है और बहुत सारे हैं। बेसिकली कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड जो आपका है वो श्रीधराचार्य फार्मूला का डेरिवेशन ही है। तो यहाँ ध्यान देते हैं, एक हम लोग जो नॉर्मल तरीका यूज़ करते हैं, जैसे मेरा कंसर्न ये होता है कि you have to compare a x square plus b x plus c is equal to 0। आपको इससे कंपेयर करना है, आपकी जो गिवन इक्वेशन दी हुई है आप उससे कंपेयर करेंगे। कंपेयर करने के बाद आप इसके कॉफिशिएंट्स लिखेंगे। खैर इतना डिटेल में हम क्लास 10th के बच्चों को तो नहीं पढ़ाएंगे, बट ठीक है फर्स्ट क्वेश्चन करवा रहा हूँ तो ऐसा हो सकता है। So a is equal to 6, b is equal to -1 and c is equal to -2। These are the coefficients of a quadratic equation. Now a and c, आपको क्या करना है, a and c इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है? मल्टीप्लाई करना है। 6 2 ज़ा, नेगेटिव पॉजिटिव इस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा मल्टीप्लाई करते वक्त। आपका क्या आ रहा है? 12 आ रहा है। 12 के आप फैक्टर्स करेंगे, ऑब्वियसली आसान है, 2 2 और 3, आप लोग खैर अपने दिमाग से करिए ज़्यादा बेटर रहेगा। एंड 1, 1 को कभी मत भूलना बेटा, कभी भी अगर डिफरेंस आपके रूट्स के उसके बीच में अगर 1 का डिफरेंस है या यहाँ पर अगर आपका b का वैल्यू 1 है तो इस 1 को हमेशा एज एन फैक्टर कंसीडर कीजिएगा। अब एक सिंपल सा लॉजिक जो मैं हमेशा आप लोगों को सिखाता हूँ कि ये करने पे, ठीक है, I repeat, फिर से बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, बड़ी अजीब सी लाइन है, हिंदी इंग्लिश से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कॉन्सेप्ट ये है कि ये करने पे यानी माइनस करने पे यहाँ जो नंबर लिखा होता है ये आ जाए, यानी कि ये करने पर, जमाना हिंदी की तरफ वापस जा रहा है दोस्तों, हिंदी पे वापस आ जाओ, ठीक है, और ये आ जाए, क्लियर, क्या हो, ये आ जाए। तो भाई आपको क्या करना है, इनके पार्ट्स करने हैं, दो पार्ट बनाने हैं। ऑब्वियसली सब समझ सकते हैं कि क्या होंगे, 4 एंड 3। अब देखो कुछ बच्चे यहाँ एक स्टेप बनाया जाता है उसको मिस कर देते हैं, तो मैं फिर से क्वेश्चन लिख रहा हूँ, जैसे 6x square minus x minus 2 is equal to 0, ठीक है अनिमेश ध्यान से देख रहे हो ना, गुड।
हाँ सर।
तो अब आपको क्या करना है, लोग इसको डायरेक्टली अपनी होशियारी लगा देते हैं। वो क्या करते हैं कि -4x और +3x minus 2 is equal to 0 ये कर देते हैं। बट I repeat, इससे पहले आप लोगों को ये स्टेप जो आपने यूज़ किया है, इस स्टेप से पहले एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टेप है, वो आप लोग ज़रूर करें, अदरवाइज आपका क्वेश्चन गलत होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि माइनस प्लस एक ऐसा टर्म है जिसकी एरर्स लगभग लगभग हर एक बच्चे ने की हैं। ठीक, तो आपको करना क्या होता है कि आपको यहाँ इसके नीचे लिख लिया करो 4 - 3 is equal to 1, ये पॉइंट जरूर लिखा करो, इसको बिल्कुल स्किप मत करना। तो बात करते हैं 4 - 3 is equal to 1। अब आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। देखिए अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ this is 6x² minus, यहाँ 1 था ना, 1 डॉट लिखिए और 1 की जगह आप वैल्यू पुट कर देंगे 4 - 3 of x minus 2 is equal to 0। अब आप देखिए इनमें क्या कॉमन आ रहा है, अब ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा सीधा सा, क्योंकि आप क्लास 10th के स्टूडेंट हैं, काफ़ी सीनियर हैं, तो बिल्कुल वो नहीं स्पीड में कर सकते हो। 3x minus 2 plus 1, so this is 3x minus 2 is equal to 0। Got it, हो गया। नाउ अब देखिए आपको क्या करना है, 3x minus 2 and 2x plus 1 is equal to 0। अब एक बार आप इसको 0 कर दीजिए, एक बार इसको 0 कर दीजिए। भाई क्लास 9 पॉलिनोमियल में ये सब पढ़ा होगा, मैं इतना डिटेल में नहीं जाऊंगा इस बात के। तो आपकी x की टू वैल्यूज आ गई, first one is 2/3 and second one is -1/2। अब देखो बच्चों, नॉर्मली क्या होता है, हमने तो कर दिया, ठीक है, आप बिलीव भी कर लोगे कि सर सही है कि गलत है, बट क्या पता हमने सही कराया हो, क्या पता मुझसे भी माइनस प्लस की गलती हो गई हो। तो भाई आप लोग क्या करोगे, उसके लिए एक बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, आप लोगों ने पहले भी पढ़ा है, दो तरीके हैं, sum of roots and product of roots, then you have to calculate equation बनाइए। अगर आपको वो भी नहीं करना है तो एक सीधा सीधा सा घटिया सा तरीका है, x minus alpha x minus beta is equal to 0। भाई अगर आपके पास टाइम है जब आप पेपर दे रहे हैं तो वहीं जस्टिफाई कर लो ना कि मेरा आंसर करेक्ट है कि नहीं है। आपने करेक्शन लगाया, आपका ये हो गया x minus 2/3 और ये हो गया आपका x plus 1/2। Value put किया, 3 को नीचे भूल जाइए, इसको ऊपर भेज दीजिए, ये हो जाएगा आपका 3x minus 2 और ये हो जाएगा आपका 2x plus 1। अब देखो इतना करने के बाद आप इनको मल्टीप्लाई कर दो, क्या हो गया 6x² minus 4x plus 3x minus 2। देखो बच्चों वही आ गया ना question, 6x² minus 4x minus x is और माइनस 2 हो गया ना इक्वल टू 0, बन गई आपकी वही इक्वेशन। तो I think अब समझ में आ गया होगा आप लोगों को कि कैसे करना है, कैसे प्रोसीड करना है। सेम आ गया है आपका जो करेक्शन है वो बिल्कुल सेम है कि आप इसको इस तरीके से प्रोसीड कर सकते हो। होप आप लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो आप लोग एक बार मुझे फिर से बता सकते हो, मैं उसमें एक बार आपको फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। क्लियर? तो भाई समझ में आ गया सबको?
Yes sir.
Yes sir.
Good good. चलिए मिलते हैं अगले क्वेश्चन में।
Sir, I have an doubt.
हाँ यार आर्यन बताएं, कुछ डाउट्स हैं?
Sir, I have ये सर आपने ये माइनस प्लस
वाला बताया, एक बार आप वापस बता सकते
ओके, माइनस प्लस। देखो एक रूल होता है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक इक्वेशन मिले तो सबसे पहले आपको कंसीडर करना है, आप कंसीडर कीजिए उस इक्वेशन को और उसको कंपेयर कीजिए, ठीक है। A x square plus b x plus c, a x square plus b x plus c क्या है? ये आपका एक स्टैंडर्ड फॉर्म है फॉर अ quadratic equation, ठीक है। आपने कॉफिशिएंट्स लिखे और मैंने आपको रूल क्या बताया है कि आपको क्या करना है, चलिए डिफरेंट पेन यूज किए लेता हूं। आपको क्या करना है कि ए, ये तो आपका दिखेगा नहीं क्रोमा की में, चलिए इस पे आते हैं कि ए एंड सी, इनको आप मल्टीप्लाई कीजिए और उसके क्या करेंगे, फैक्टर्स करेंगे। फैक्टर्स के दो, आप उसके फैक्टर्स कीजिए, फैक्टर से आप अपने उसके दो बना लीजिए, दो पार्ट्स कीजिए, और सिंपल सा रूल है वही कि ये करने पे ये आ जाए, यानी कि माइनस करने पे 1 आ जाए, यानी b आ जाए। अब यहाँ पे अगर प्लस है 2 के आगे तो प्लस करने पे आ जाए, ठीक है। तो इससे आपका ये आ जाएगा। नेवर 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 इस स्टेप को कभी मत भूलना, अदरवाइज आप लोगों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि माइनस प्लस की गलती। और बच्चों एक बात बता दूं, एक गलती जो शायद बहुत सारे लोगों ने की होगी, वो हमेशा इसको भूल जाते हैं, क्योंकि जो +1 होता है तो वो क्या करते हैं, वो यहाँ से जब कॉमन लेते हैं तो ये गायब कर देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं 1, ठीक है। लकीली यहाँ तो प्लस है, बट अगर माइनस होता, अगर यहाँ कुछ ऐसा डेटा होता कि माइनस लेना पड़ता, तो आपका क्वेश्चन गलत होने के चांसेस हद से ज़्यादा हो जाते। तो होप अब डाउट क्लियर हो गया होगा।
Yes sir, thank you sir.
Good, चलिए मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ।